फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो हर एक इंसान के लिए है जिसके घर में बच्चे हैं, यानी कि आज के जो हम शिक्षित लोग हैं, जो अभिभावक भी हैं। सो फ्रेंड्स, हम शिक्षित तो हैं लेकिन as a parent, as a अभिभावक हम शिक्षित नहीं हैं। यानी कि माता-पिता होने के लिए हमें क्या जानकारी होनी चाहिए और किस तरीके से हमें बच्चों को डील करना चाहिए हमें नहीं पता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैं सबसे पहला पॉइंट ले रही हूँ कि कुछ पेरेंट्स की आदत होती है कि वो बात बेबात पर छोटे से ही बच्चे को वो हिट करने लगते हैं, थप्पड़ मारने लगते हैं और उनको लगता है कि ये करना कंपलसरी है, क्योंकि अगर वो अभी से ही बच्चे को मारेंगे पीटेंगे नहीं तो बच्चे में उनका डर कैसे आएगा और बच्चा डिसिप्लिन कैसे होगा। सो रादर देन छोटी-छोटी बातें जो समझाई जा सकती हैं, प्यार से बोली जा सकती हैं, वो एक डेढ़ साल के बच्चे को ही मारना शुरू कर देते हैं। एंड द सेम वे कुछ पेरेंट्स इसमें और एडवांस निकलते हैं कि वो मारते पीटते तो हैं ही हैं, साथ ही साथ वो हर बात पर जब हाथ नहीं उठा रहे हैं तब भी वो आंखों से घुड़की देते रहते हैं। यानी कि उनको जो लगता है ना कि जो छोटा बच्चा है अभी से ही उनकी नज़र से डरने लगे। और इसी में फ्रेंड्स कुछ पेरेंट्स थोड़े से और महान होते हैं, वो तो अपने बच्चों को चॉइस भी देते हैं कि भाई बेल्ट खाना पसंद करोगे, जूता खाना पसंद करोगे या चप्पल खाना पसंद करोगे, और उसी चॉइस के अकॉर्डिंग वो अच्छे से पिटाई करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जितनी भी बातें मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स, सो अगर खुदा ना खास्ता आप भी ऐसे करते हैं ना, सो आपसे ज़्यादा दुनिया का पापी इंसान कोई नहीं है। और अगर आपको लगता है कि आप इससे खौफ क्रिएट कर रहे हैं, सो आप खौफ क्रिएट नहीं कर रहे हैं, कल आप भी इस खौफ भरी जिंदगी में जीने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि जिस बच्चे को आप मार पिटाई कर और यही उसका मेन धर्म बना रहे हैं फ्रेंड्स, कल चलकर वो भी आपके साथ यही करने वाला है, केवल वो आपके साथ नहीं करने वाला, यानी कि मिसबिहेवियर, बातों बातों में आपको जवाब देना, आपको किसी लायक नहीं समझना और दुनिया में किसी की भी बात मान लेना लेकिन आपकी बात नहीं मानना। सो फ्रेंड्स, ये जो चीज़ें हैं ये आप गांठ बांध करके रख लीजिए कि वो अभी बड़ा होना तो छोड़िए, थोड़ा सा छठी सातवीं क्लास में भी जाने लायक होगा तभी से वो ये चीज़ें शुरू कर देगा। और इसी में फ्रेंड्स एक चीज़ और समझ लीजिएगा, जैसे कहा जाता है हमारी फिलोसफी में कहा जाता है कि भाई किसी के आह ना लो, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि जब उस छोटे से मासूम बच्चे को आप मार रहे होते हैं या अपने बड़े बच्चे के ऊपर भी आप हाथ उठा रहे होते हैं, सो क्या किसी को भी आप हिट करते हो उसके मुंह से आह नहीं निकलती है? आप दुनिया भर में तो गरीबों को दान दे रहे होते हो, अच्छा अच्छा कर रहे होते हो, भला कर रहे होते हो, बुरा नहीं बोल रहे होते हो, बट फ्रेंड्स अपने बच्चे को जब मारने की बात आती है सो आप उसको बेहिसाब मारते हो। सो फ्रेंड्स उसके मुंह से भी जो आह निकलती है ना, वो आह आपको भी ले डूबती है और उसके साथ साथ आपके पूरे परिवार को ले डूबती है, और ऐसे परिवार की ग्रोथ और सक्सेस फ्रेंड्स कहीं जाकर छिप जाती है। सो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, ये आपका बच्चा, जब हमें सिखाया जाता है कि जानवर से प्यार करो, सो फ्रेंड्स ये तो इंसान का बच्चा और गलती से ये आप ही का बच्चा है। सो फ्रेंड्स अपने बच्चे को एटलीस्ट अपना बच्चा समझें और उसको ये जो हिट करना है, थप्पड़ मारना है, प्लीज़ भगवान के लिए छोड़ दें। सो फ्रेंड्स वीडियो का जिस्ट यही है कि कल किसी एक्सपर्ट की सलाह मत लीजिएगा कि आपका बच्चा एबनॉर्मल क्यों है। एबनॉर्मल वो इस वजह से है क्योंकि आप एबनॉर्मल हैं। सो प्लीज़ वीडियो का मैसेज समझिएगा और गलती से अगर हाथ उठता है सो प्लीज़ अपने इस हाथ को थोड़ा सा कंट्रोल करके रखिएगा।
अपने बच्चे के भविष्य के लिए नहीं, अपने स्वयं के भविष्य के लिए।